हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में IPL 2020 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे, जो agrgami आने वाले किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दोस्तों आईपीएल से प्रत्येक एग्ज़ाम में एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो आज आपका पहला प्रश्न है कि IPL 2020 का फाइनल मैच किस टीम के बीच खेला गया था? तो IPL 2020 का फाइनल मैच मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला गया है। इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। और दोस्तों ये भी याद रखिएगा, IPL 2020 का फाइनल मैच मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को हराकर यह खिताब अपने नाम कर लिया है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि IPL 2020 का फाइनल मैच किस टीम ने जीता है? तो IPL 2020 का फाइनल मैच मुंबई इंडियंस ने जीत लिया है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि मुंबई इंडियंस ने आईपीएल का खिताब 5 बार अपने नाम कर लिया है, जो सर्वाधिक जीतने वाली टीम बन गई है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल में 100 मैच जीतने वाली पहली टीम कौन सी बनी है? तो आईपीएल में 100 मैच जीतने वाली पहली टीम मुंबई इंडियंस बनी है। तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि आईपीएल में 100 मैच जीतने वाले कैप्टन कौन है? तो महेंद्र सिंह धोनी है। जबकि प्रश्न यह है आपका कि आईपीएल में 100 मैच जीतने वाली पहली टीम कौन सी बनी है? तो मुंबई इंडियंस बताएंगे। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान कौन बने हैं? तो आईपीएल में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान महेंद्र सिंह धोनी है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान बन गए हैं। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि आईपीएल में 300 छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो आईपीएल में 300 छक्के लगाने वाले बल्लेबाज क्रिस गेल हैं। इसका राइट आंसर बी होगा। क्रिस गेल आईपीएल में 300 छक्के लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है कि online gaming platform Dream 11 के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो online gaming platform Dream 11 के ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी है। इसका राइट आंसर डी होगा। तो महेंद्र सिंह धोनी ड्रीम 11 के ब्रांड एम्बेसडर हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं।
आपका अगला प्रश्न है कि ड्रीम इलेवन किस तरह की कंपनी है? तो Dream Eleven online gaming platform company है, तो इसका राइट आंसर सी होगा, जिसका ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल में पर्पल कैप किसको दिया जाता है? तो आईपीएल में पर्पल कैप अधिक अधिक विकेट लेने वाले को दिया जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों यहाँ याद रखिएगा कि अधिक विकेट लेने वाले को पर्पल कैप दिया जाता है और अधिक रन बनाने वाले को ऑरेंज कैप दिया जाता है। तो अधिक विकेट लेने वाले को पर्पल कैप। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि IPL 2020 में पर्पल कैप का अवार्ड किस खिलाड़ी को दिया गया है? तो IPL 2020 में पर्पल कैप का अवार्ड कगिसो रबाडा को दिया गया है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल में ऑरेंज कप किसको दिया जाता है? तो आईपीएल में आईपीएल में ऑरेंज कप अधिक रन बनाने वाले को दिया जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। तो आईपीएल में अधिक रन बनाने वाले लोकेश राहुल जो 2020 के लिए ऑरेंज कप चुना गया है। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि IPL 2020 में ऑरेंज कप किस खिलाड़ी को दिया गया है? तो IPL 2020 में ऑरेंज कप लोकेश राहुल को दिया गया है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इन टॉपिकों से एक या दो क्वेश्चन प्रत्येक एग्जाम में पूछ लिया जाता है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि IPL 2020 कब से कब तक खेला गया है? तो IPL 2020 जो इस समय समाप्त हो गया है, तो IPL 2020 19 सितंबर से लेकर 10 नवंबर 2020 तक खेला गया है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आईपीएल का पहला मुकाबला किस टीम के बीच खेला गया था? तो आईपीएल जो 2020 में हुआ है उसका पहला मुकाबला मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला गया था, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि IPL 2020 में कितने टीमों ने हिस्सा लिया था? तो IPL 2020 में आठ टीमों ने हिस्सा लिया था, तो इसका राइट आंसर ये होगा। आठ टीम IPL 2020 में हिस्सा लिए थे। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अपना अगला प्रश्न है कि IPL 2020 में पहली बार भाग लेने वाले अमेरिकी खिलाड़ी कौन है? तो IPL 2020 में पहली बार भाग लेने वाले अमेरिकी खिलाड़ी अली खान है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों इसको आप याद रखिएगा, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ये पहली बार अमेरिका की तरफ से कोई खिलाड़ी IPL 2020 में भाग लिया है जिनका नाम अली खान है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि 2020 में आईपीएल का कौन सा संस्करण हुआ है? तो 2020 में आईपीएल का तेरहवां संस्करण हुआ है, तो इसका राइट आंसर ए होगा।
तो IPL 2020 में ये तेरहवां संस्करण था। दोस्तों इसके साथ आप याद रखिएगा कि आईपीएल का पहला संस्करण कब हुआ था? तो आईपीएल का जो पहला संस्करण था 2008 में हुआ था, जिसको राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि मुंबई इंडियंस टीम के मालिक का नाम क्या है? मुंबई इंडियंस टीम के मालिक का नाम क्या है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है कि मुकेश अंबानी, नीति अंबानी, उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा सी। तो मुंबई इंडियंस टीम के मालिक मुकेश अंबानी और नीति अंबानी दोनों हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल टीम दिल्ली डेयरडेविल्स का नया नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दिल्ली डेयरडेविल्स का नया नाम दिल्ली कैपिटल हो गया है। यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि इसका नाम चेंज हुआ है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि IPL 2020 की प्रायोजक कंपनी ड्रीम इलेवन ने किस कंपनी को रिप्लेस किया है? IPL 2020 की प्रायोजक कंपनी ड्रीम इलेवन ने वीवो को रिप्लेस किया है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन बीस, IPL 2020 की प्रायोजक बनी ड्रीम इलेवन टाइटल स्पॉन्सर कितने रुपये मिले? IPL 2020 की प्रायोजक बनी ड्रीम इलेवन टाइटल स्पॉन्सर के लिए 222 करोड़ रुपया मिला है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि बीसीसीआई ने किसे आईपीएल का आधिकारिक पार्टनर बनाया है? बीसीसीआई ने आईपीएल का आधिकारिक पार्टनर किसे बनाया है? तो इसका राइट आंसर डी होगा, अन अकेडमी को। अन अकेडमी को बीसीसीआई ने आईपीएल का आधिकारिक पार्टनर बनाया है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि IPL 2020 की अंपायर पार्टनर कौन सी कंपनी बनी है? तो IPL 2020 की अंपायर पार्टनर कंपनी पेटीएम बनी है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों ये जितने भी प्रश्न लिए गए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसमें से प्रत्येक एग्जाम एक या दो क्वेश्चन जरूर पूछ लिए जाएंगे। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि IPL 2020 की ऑफिशियल पार्टनर कौन सी कंपनी बनी है? तो IPL 2020 की ऑफिशियल पार्टनर कौन सी कंपनी बनी है? इसका टाटा एट्रोज, अन अकेडमी और क्रेड, ये सब है, ये सभी IPL 2020 की ऑफिशियल पार्टनर कंपनी बनी है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल का पहला संस्करण किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो आईपीएल का पहला संस्करण 2008 में आयोजित किया गया था, तो इसका राइट आंसर सी होगा। 2008 में जो आईपीएल का पहला संस्करण आयोजित किया गया था उसका फाइनल मैच राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि आईपीएल का पहला संस्करण जो 2008 में खेला गया था, इसमें विजयी टीम कौन सी थी? इसमें विजयी टीम राजस्थान रॉयल्स थी, तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि आईपीएल का पूरा रूप क्या है? आईपीएल का पूरा रूप क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ए, इंडियन प्रीमियम लीग। इसका राइट आंसर ए होगा। आईपीएल का पूरा रूप इंडियन प्रीमियर लीग है, इसको याद रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि IPL 2020 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो IPL 2020 का आयोजन यूएई में किया गया है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों आईपीएल का आयोजन भारत में किया जाता है, लेकिन इस साल कोरोना महामारी के कारण इसका आयोजन यूएई में किया गया है, जिसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि यूएई किस महाद्वीप में स्थित है? तो यूएई एशिया महाद्वीप में स्थित है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों ये यूएई में हुआ है, तो इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को आप याद रखिएगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है यूएई की राजधानी क्या है? तो यूएई की राजधानी अबू धाबी है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका यूएई की मुद्रा क्या है? तो यूएई की मुद्रा दिरहम है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। टका जो मुद्रा है, टका बांग्लादेश की मुद्रा है और रुपया भारत की मुद्रा है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है IPL 2020 की प्रायोजक कंपनी कौन सी बनी है? इसका राइट आंसर तो IPL 2020 की प्रायोजक कंपनी ड्रीम इलेवन बनी है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। ड्रीम इलेवन IPL 2020 की प्रायोजक कंपनी बनी है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है IPL 2020 का ऑफिशियल डिजिटल स्ट्रीमिंग पार्टनर कौन सी कंपनी बनी है? तो IPL 2020 का official digital streaming partner Disney plus Hotstar बनी है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है चेन्नई सुपर किंग्स टीम के मालिक कौन हैं? चेन्नई सुपर किंग्स टीम के मालिक एन श्रीनिवास हैं, तो इसका राइट आंसर ए होगा। दोस्तों इसके साथ याद रखिएगा कि मुंबई इंडियंस के मालिक मुकेश अंबानी और नीता अंबानी हैं। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है भारत में आईपीएल कौन सी संस्था आयोजित करती है? तो भारत में आईपीएल बीसीसीआई के द्वारा संचालित किया जाता है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन हैं? तो बीसीसीआई के जो अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली हैं। दोस्तों बीसीसीआई की बात हुई तो बीसीसीआई के अध्यक्ष, इसका मुख्यालय, इसको भी आप याद रखिएगा। तो बीसीसीआई के जो अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। बीसीसीआई का मुख्यालय कहाँ है?
बीसीसीआई का मुख्यालय मुंबई में है, तो इसका राइट आंसर बी होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, बीसीसीआई के सेक्रेटरी कौन है? जो बीसीसीआई के जो सेक्रेटरी हैं जय शाह हैं, इसका राइट आंसर ए होगा। जबकि बीसीसीआई के जो अध्यक्ष हैं सौरव गांगुली हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, ड्रीम इलेवन का मुख्यालय कहाँ है? जो ड्रीम इलेवन एक गेमिंग है, ड्रीम इलेवन का मुख्यालय मुंबई में है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। दोस्तों यहाँ पे आपके अड़तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं जो प्रत्येक एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.